While का सभी प्रयोग सीखें इन इंग्लिश स्पीकिंग। While का मतलब है करते करते, while जबकि, For a while कुछ देर के लिए, After a while कुछ देर बाद, in a while कुछ देर में, while के दौरान, meanwhile के दौरान। हर जगह पर while प्रयोग हुआ है अलग-अलग मीनिंग को लेकर। तो इस वीडियो में while से रिलेटेड जितने भी प्रयोग हैं, जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं, सबको सीखने वाले हैं। While का मतलब है जबकि, और ये दो सेंटेंस के बीच में प्रयोग होगा। इससे मैं सो रहा था जबकि वे लोग टीवी देख रहे थे, तो मैं सो रहा था, आई वॉज स्लीपिंग, जबकि while वे लोग टीवी देख रहे थे, they were watching TV. Aman नाच रहा था जबकि सुमन गाना गा रहा था, Aman was dancing while Suman was singing a song. तो यहाँ पर समझिए कि while का प्रयोग किस सेंस में करते हैं और कब करते हैं। तो जो काम पहले सेंटेंस में होगा उसका जस्ट अपोजिट काम आने वाले सेंटेंस में, मतलब दूसरे सेंटेंस में होगा। यहाँ पर होगा वो काम जो इसका अपोजिट है। इससे मैं सो रहा था तो सोने का अपोजिट हो गया कोई काम करना, टीवी देखना, गाना गाना, ये कुछ भी किताब पढ़ना। अमन नाच रहा था तो नाचने का अपोजिट हो गया गाना गाना। यहाँ पर आप देख सकते हैं उसका उल्टा काम हो रहा है। तुम खेल रहे थे जबकि अमन पढ़ रहा था। अब खेल रहा था तो खेलना का उल्टा पढ़ना, क्योंकि पढ़ने में ज्यादा मन लगता है, तो पढ़ना नहीं बल्कि खेलना हो रहा है। तो खेलना का उल्टा पढ़ना और पढ़ना पढ़ना का उल्टा खेलना हो जाएगा। You were playing while Aman was studying. तो ऐसे आप सेंटेंस बनाएंगे। While का प्रयोग दो सेंटेंस के दो क्लॉज के बीच में। For a while मतलब है कुछ देर के लिए या कुछ पल के लिए, दोनों में से आप कुछ भी बोल सकते हैं। पहले सेंटेंस आएगा, इसके बाद For a while आएगा। तुम लोग कुछ देर के लिए आराम कर सकते हो, तो तुम लोग आराम कर सकते हो, you can take a rest कुछ देर के लिए, इसका अंग्रेजी होगा For a while. कुछ पल के लिए मेरा इंतजार कीजिए, wait for me for a while, मतलब कुछ पल के लिए, For a while. कुछ पल के लिए अमन के साथ जाओ, उधर जाओ कुछ पल के लिए, तो go with Aman for a while. Sentence के क्लॉज के लास्ट में प्रयोग कर रहे हैं। कुछ देर के लिए मैं सोने जा रहा हूँ, I am going to sleep, मैं सोने जा रहा हूँ, For a while कुछ देर के लिए।
While मतलब करते करते, इसका प्रयोग कैसे करते हैं? पहले सेंटेंस आएगा या क्लॉज भी आप कर सकते हैं। इसके बाद while और while के तुरंत बाद वी फोर आएगा। इसे मैं खाते खाते टीवी देख रहा था, इसका प्रयोग कब करते हैं? इसका प्रयोग करते हैं जब दो काम एक समय में हो रहा हो, जब दो काम एक समय में हो रहा हो तब प्रयोग करते हैं। इससे मैं खाते खाते टीवी देख रहा था, तो मैं खाना भी खा रहा था और टीवी भी देख रहा था। करने वाला दो एक्शन मैं ही हूँ, एक ही टाइम में कर रहा हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आई वॉज वॉचिंग टीवी, मैं टीवी देख रहा था खाते खाते, तो while ईटिंग, while के बाद यहाँ पर ईटिंग वी फोर है। अमन गाना सुनते सुनते दौड़ रहा है, तो अमन इज रनिंग, अमन दौड़ रहा है, ये एक काम हो गया। दूसरा है while लिसनिंग टू म्यूजिक, गाना सुनते सुनते, दूसरा काम है सुनना। प्रिया खाना खाते खाते उससे बात कर रही है, Priya is talking to him, Priya उससे बात कर रही है। पहला काम है बात करना, while ईटिंग फूड, खाना खाते खाते। दूसरा काम है खाते खाते मतलब खाना ईट करना। तुम सोते सोते मोबाइल चलाते हो, you use your phone while sleeping. पहला काम है यूज करना और दूसरा काम है स्लीप करना। तो स्लीप मतलब यहाँ पर है लेटे लेटे, आप लाइंग भी बोल सकते हैं। After a while मतलब कुछ पल बाद या कुछ देर बाद, दोनों में से कुछ भी आप बोलेंगे। सेंटेंस के लास्ट में प्रयोग करेंगे After a while. कुछ पल बाद मैं काम करना शुरू करूंगा। I will start working after a while. कुछ पल बाद वो घर जाएगा। He will go to house after a while. कुछ पल बाद या कुछ देर बाद। कुछ देर बाद मैं खाना खाऊंगा। I will eat food after a while. कुछ देर बाद सुमन उससे मिला। Suman met him after a while. तो After a while का मतलब हुआ कुछ पल बाद, कुछ देर बाद। इसका प्रयोग आप करेंगे टाइम के लिए, जब भी आपको टाइम बताना हो कि इतनी देर बाद, इतनी देर बाद आप ये काम करोगे। In a while मतलब कुछ देर में या कुछ पल में भी आप बोल सकते हैं। सेंटेंस आएगा और सेंटेंस के लास्ट में ये सटा देंगे। इसे कुछ देर में मैच शुरू होने वाला है। The match is to be started, match शुरू होने वाला है, या फिर the match is going to start, ऐसे भी आप बोल सकते हैं। In a while मतलब कुछ देर में।
कुछ देर में तुम लोग अपना काम पूरा करोगे। You will complete your work in a while. कुछ देर में वो चाय बनाएगी। She will cook, यहाँ पर है कि वो चाय बनाएगी तो she will make tea या प्रिपेयर टी भी आप बोल सकते हैं in a while, कुछ देर में। कुछ देर में रवि घर पहुँच जाएगा तो Ravi will reach the house in a while, मतलब कुछ देर में। Meanwhile या फिर इन द Meanwhile, दोनों का मतलब है उसी दौरान। सेंटेंस आएगा Meanwhile या इन द Meanwhile, इसके बाद फिर सेंटेंस आएगा दो सेंटेंस के बीच में। मैं बाजार जा रहा था, उसी दौरान मैं अपने दोस्त को देखा। I was going to market, मैं बाजार जा रहा था। Meanwhile या फिर इन द Meanwhile, उसी दौरान I saw my friend, मैंने अपने दोस्त को देखा। सुमन काम कर रहा था, उसी दौरान उसे बुखार हो गया अचानक से, तो Suman was working in the meanwhile he got fever, उससे बुखार हो गया। मैं ऑफिस के लिए निकला, उसी दौरान बारिश होने लगी। I left for office in the meanwhile the rain started. तो इससे आप प्रयोग करते हैं। अब while और Meanwhile दोनों को एक जगह पर प्रयोग कर सकते हैं। मीनिंग होगा अलग-अलग तरीके से, लेकिन यहाँ पर ये उसी दौरान दो सेंटेंस के बीच में आएगा। उसने टीवी देखा जब तक वो खाना पका रही थी। She watched TV, उसने टीवी देखा, या ही वॉच्ड टीवी, उसने टीवी देखा। ये हो गया मेल के लिए और सी होता तो फीमेल के लिए। While जब तक she was cooking food, वो खाना पका रही थी। मेरा दोस्त पढ़ाई कर रहा था, उसी दौरान मैं सो रहा था। My friend was studying meanwhile I was sleeping. मैं गाना सुनते सुनते टहल रहा था। I was I was walking while listening to music. तो I hope कि आप समझ पाए कि while Meanwhile का प्रयोग कब करते हैं। उसी दौरान के लिए आप करेंगे। यहाँ पर while का मतलब हो गया कोई काम करते करते, और यहाँ पर while का मतलब हो गया जब तक। तो so guys, thanks for watching, that's all for today.